अनुज और अनुपमा ने दिया शाह परिवार को वाशवभवन में रहने का सहारा हो रही है अनुज और अनुपमा की धूम धाम से शादी जी यहां दोस्तों उस्पहिट टीवी सीरियल अनुपमा की आने वाली कहानी में आखिरकार एक होने जा रहे हैं अनुज और अनुपमा फिर से वेल दोस्तों यह तो आप जाती है न कि यहां पर जो बिल्डर आता है तो तोश्यू जो है उसके साथ बहुत बत्तमीजी करता है यहां तो बिल्डर जो है शाम तक का समय देने को तयार होता है लेकिन तोश्यू की अकड़ बत्तमीजी देखने के बाद वो सिर्फ एक कि अंदर इन लोग को इस घर को खाली करना होगा जहां पर अब बहुत बड़ा कुलासा हो चुका है कि पचास लाग का लोन मी लिया है वनरास निया और जो गोटाला करके गया है उसके बाद यहां पर बिल्डर बहुत ही गुस्से में है और तोशु के बत्तमीजे देखने के बाद तो यहां पर इन लोग को धक्के मार के निकाल दिया गया है और अब यहां पर यह लोग बेघर हो चुके हैं लेकिन अभी भी तोशु और पाकी की अकड़ जो है वैसी ही है क्योंकि यहां पर बहुत बड़ा तूफान आता है बारिश होती है और जब यहां बार और हम लोग नहीं जाएंगे यहां पाक्य और तोशु नहीं जा रहे हैं लेकिन अनृपमा ने कहा है कि यहां तो बारिश देख लो या तो फिर आश्यभावन के च्शत सिवलों जहां पर आपकी और तोशु भी मजबूर होकर मजबूर होकर आश्यभावन के अंदर चले तो में हम आपको बना दें कि अफाइल यहां पर अनुज के प्रपोजल को एकसिप करने वाली है अनुपमा जी हाँ जो प्रपोजल अनुज ने दिया था अनुपमा को उसे एकसिप करके अनुपमा शादी के लिए रेडी हो जाएगी और अब जब पूरा परिवार ही आशभ बच जाएगा फिलाल दोस्तों आपको लगता है कि अनुपमा और अनुज ने एकदम सही किया है इन लोग को आशभववन में रहने के लिए शरन देने के लिए क्या आप चाहते हैं कि अनुज और अनुपमा की शादी होता हमें कामेंस करें ऐसी टीवी की लिद्स अबडे के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें